राम राम जी सभी ने और ये आपके सामने है अंजीर का पेड़। देख लीजिए, पहचान कर लीजिए। और बहुत ही गुणकारी होते हैं अंजीर, सबको पता है, बलवर्धक ताकत। और जो इसके कच्चे कच्चे फल होते हैं उनको और इनकी जड़ को, इनकी जड़ को जैसे, और ये कच्चे फल होते हैं ये ये देखो ये कच्चे फल होते हैं, ये इनके लेकर और जड़ को इनका काढ़ा बना कर पी लें तो मासिक धर्म जो माता बहनों में अनियमितता की वो होती है बीमारी, वो भी ठीक होना शुरू हो जाता है। अभी तो ये कच्चे हैं, थोड़े दिन में ये पक जाएंगे, लाल से होकर फिर मोटे मोटे काले हो जाएंगे। तो ये पेड़ था, पहचान कर ले, ये अंजीर है। देखें यह हमारे इधर ही मिल गया पार्क के कोने पर ही। और पंसारी की दुकान पर सूखा मिल जाता है अंजीर। ये पौधा है, देख लीजिए आप अंजीर का, ये बहुत पुराना है यहाँ पार्क के कोने पर पूरा। और अब ये देखिए, ये हम ले आए हैं पंसारी की दुकान से अंजीर, सूखे अंजीर इस तरह के। अगर ताज़ा मिल जाते तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इसकी खेती होती है, है ना। और कहीं कहीं वैसे भी मिल जाते हैं, जैसे मैंने अभी दिखाया आपको। और पंसारी की दुकान से ये ऐसे मिल जाते हैं सूखे हुए अंजीर। खान है ये अंजीर गुणों की, औषधि के रूप में भी होता है, जैसे लीवर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, लीवर ठीक करता है और पेट भी साफ करता है, कब्ज है ना दूर कर देता है। और इसका काढ़ा बना कर पिए ना, तुलसी के पत्ते मुलेठी डालकर पानी के साथ उबाल कर पिए, बच्चों को भी दे, बड़ों को, बूढ़ों को, मतलब हर उम्र वाले पी ले तो ये बहुत ही अच्छा होता है। और कौन ना जैसे भाई देखो शुगर वाले तो कम ही करें, क्योंकि इसमें मिठास होता है। शुगर वाले तो जो मीठे चाहे फ्रूट हो, ड्राई फ्रूट हो, नट हो, या वैसे तो मिठास से तो थोड़ा दूर दूर ही रहें तो शुगर वाले ज़्यादा अच्छा है। और जैसे काजू, पिस्ता, बादाम है ना, तो ये तो थोड़े हैवी होते हैं, तो उनसे तो थोड़ा दूर ही रहें। मगर ये जो है हमारा अंजीर, ये तो बहुत ही, जैसे दो हैं, रात को भिगो दिया और सुबह खा लो नाश्ते के साथ, बहुत ही अच्छे होते, फ़ायदेमंद होते हैं। क्या क्या फ़ायदा करते हैं अंजीर, जैसे रात को भिगो कर सुबह खा लेते हैं तो हमारी जो कमज़ोरी है, स्नायु, यौन दुर्बलता, वो भी दूर होती है। शाम को भी खाएं इनको, अंजीर को दूध में तीन चार उबाल कर रात में पी लें, दूध को और अंजीर को खा लें तो बहुत ही तक, ताकत मिलती है इससे। और जो रक्तचाप व हृदय रोगियों के लिए भी रामबाण है ये। तो अंजीर तो यूँ सोच लो बहुत ही सबको खाना चाहिए भाई अंजीर। और जो माताएं बहनों को मासिक धर्म में दुर्बलता आती है, जैसे साइकिल उनका ठीक नहीं रहता, तो वो अपने कच्चे फल को और उसकी जड़ को दोनों को उबाल कर गाढ़ा बनाए पानी में और उसको लगातार कई दिन सेवन करें तो अच्छा रहता है, फ़ायदा होगा, पेट दर्द नहीं होगा। एक बार और बता दें आपको इनको सारी बातें। औषधि औषधि के रूप में इस पौधे को तो आप जानते ही होंगे, जो मैंने दिखाया अंजीर का। सूखे, ये सूखे भी खाते हैं, भिगोकर भी खाते हैं और संपूर्ण विश्व में इसका प्रयोग होता है। शक्तिवर्धक होता है, कमजोरी के लिए लाभकारी होता है, शक्तिवर्धक होता है, कमजोरी को दूर करता है। तीन चार अंजीर रात को पानी में भिगो दें, ताज़ा खाओ तो बहुत अच्छा है, नहीं तो बाज़ार में तो मिलता ही है, सूखा हुआ अंजीर का फल मिलता है, बाज़ार में तो सूखा हुआ मिलेगा। और जो स्नायु हुआ है यौन दुर्बलता में अंजीर को दूध में तीन चार उबाल कर रात को पिए, आराम मिलेगा। रक्तचाप वालों को भी और हृदय रोगियों को भी। लीवर के लिए भी ठीक है, पेट भी ठीक, कब्ज नहीं होगी। अगर इसका गाढ़ा बनाकर पिए, तुलसी के पत्ते मुलेठी डालकर बनाए, पानी में उबालते हुए सभी पिए, छोटे बड़े बच्चे सबको बहुत ही फ़ायदा करते हैं। श्वास रोग में भी ये सब मतलब बहुत अच्छा है। तो ये आज ये हमारा अंजीर का था। उम्मीद करते हैं सभी भाई बहनों को पसंद आएगा। तो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।